हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आपका हमारे चैनल success manch में। आज बहुत दिनों बाद हिस्ट्री का जो लेक्चर है वो कंटिन्यू कर रही हूँ। माफ़ी चाहती हूँ आपसे कि वीडियो नहीं डाल पाई थी कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से। तो आज हम कंटिन्यू करेंगे बृहत अथवा महापाषाणिक संस्कृति, इसका मैं पार्ट वन कराऊंगी। ये जो उससे पहले हमने किया था वो हमने किया था प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल, और उसके बाद हमने पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल के बारे में जानकारी हासिल की थी। तो उसके अलावा भी बहुत सारे, जैसे कि लोह युग होता है, महापाषाणिक संस्कृति है, और इसके बाद आएगा हड़प्पा संस्कृति। तो हड़प्पा संस्कृति, सिंधु घाटी की सभ्यता के बारे में हम बाद में जानेंगे। उससे पहले जो नवपाषाणिक काल के बाद की संस्कृति थी जो पूरे भारत में फैली थी, चाहे वो उत्तर हो चाहे दक्षिण, वो थी बृहद अथवा महापाषाणिक संस्कृति कहते थे इसे। तो इसमें क्या था, इसकी क्या विशेषताएं थी, तिथि क्रम क्या था, इसके बारे में पूरी जानकारी आज के लेक्चर में लेंगे और जितना पार्ट रह जाएगा उसको नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। जब ये पूरा लेक्चर कंप्लीट हो जाएगा तो आपको इसकी पी डी एफ मैं प्रोवाइड करवा दूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं महापाषाणिक संस्कृति। और ये लेक्चर थोड़ा सा लोगों ने कमेंट करके मुझसे बोला भी था स्पेशली कि ये लेक्चर शुरू करने के लिए, इसलिए हमने ये महापाषाणिक संस्कृति का पार्ट वन आज शुरू किया है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। ये हमारा सिलेबस है हिस्ट्री का, खंड क। इसमें भारतीय इतिहास के आरंभिक काल के अध्ययन के स्रोत एवं दृष्टिकोण, ये वाला जो पहला पॉइंट है ये हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं लास्ट लेक्चर्स में। तो उसकी सीरीज़ का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को दिया गया है, तो वहाँ से जाके वो लोग देख सकते हो आप लोग। नेक्स्ट, आरंभिक पशुचारण कृषि समुदाय, इसमें पुरातात्विक साक्ष्य, ये ऑलमोस्ट हम लोग कवर कर चुके हैं। नवपाषाणिक, ताम्रपाषाणिक संस्कृतियाँ जो हैं ये ऑलमोस्ट ये भी कवर हो चुका है। अब इसमें जो एक टॉपिक रह चुका गया था महापाषाणिक संस्कृति का, तो वो हम आज कवर करेंगे और उसके बाद हम शुरू करेंगे सिंधु घाटी की सभ्यता, इसका उद्गम, प्रकृति और इसका ह्रास। तो आज हम टॉपिक कर रहे हैं इन दोनों के बीच का जो काल है वो करेंगे, क्योंकि history as a optional subject आप लोगों से कुछ भी एग्जाम में पूछ सकते हैं, तो हमें कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं छोड़ना जो एग्जाम में पूछ लिया जाए और हमें नहीं पता उसके बारे में। एक एक टॉपिक हम यहाँ कवर कर रहे हैं। और ये जो महापाषाणिक संस्कृति है इसे मेगालिथिक कल्चर भी कहा जाता है इंग्लिश में। तो अगर कंफ्यूज मत होना, क्योंकि मेगालिथ संस्कृति के बारे में भी पूछा जाए तो भी ये महापाषाणिक संस्कृति ही होगी। चलिए देखते हैं इसमें हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे। तो मैंने ये डिवाइड किया है इसको पांच पार्ट्स में।
सबसे पहले हम देखेंगे कि महापाषाणिक संस्कृति की अवधारणा है क्या, इसको किस वे में हम लोग समझते हैं, क्या इसे डिफाइन करते हैं। इसके बाद विभिन्न विद्वानों ने इसका क्या तिथिक्रम निर्धारित किया है, किस तिथि में ये महापाषाणिक संस्कृति जानी जाती है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे महापाषाणिक संस्कृति में जो समाधियां होती थी उनके प्रकार क्या क्या होते थे। बहुत सारी समाधियां होती थी और उनको डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड किया गया था, तो उनके प्रकार के बारे में जानेंगे। ये जो समाधियां होती थी वो मेनली दक्षिण भारत में होती थी, तो हम उत्तर भारत की जो बृहद महापाषाणिक संस्कृतियां हैं उसके बारे में भी हम यहाँ पे नॉलेज हासिल करेंगे। तो उत्तर दक्षिण दोनों को कंबाइंड करके हम लोग यहाँ पढ़ेंगे। नेक्स्ट हम देखेंगे कि इसमें सामान्य विशेषताएं क्या हैं इन समाधियों की, ये जो महापाषाणिक काल है इनकी विशेषताएं क्या क्या होती हैं। इन ये पांच पार्टों में ये लेक्चर कवर करेंगे, तो आज जितने पार्ट हो जाते हैं उतने हम कर देंगे, बाकी जो बचा हुआ पार्ट नेक्स्ट लेक्चर लेकर आऊँगे उसमें हम लोग कवर करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अवधारणा क्या है इसकी। तो इसके बारे में हम लोग जानकारी हासिल करते हैं कि जब नवपाषाण युग की समाप्ति हुई उसके बाद दक्षिण भारत में इस संस्कृति का उदय हुआ। इसे ही बृहद और महापाषाणिक संस्कृति कहा जाता है। तो इसे महापाषाणिक या बृहद संस्कृति क्यों कहा जाता है, इसके बारे में मैं आपको बताऊं कि इस संस्कृति के लोग अपने मृतकों के जो अवशेष होते थे सुरक्षित रखने के लिए बहुत बड़े बड़े पत्थरों का यूज़ करते थे। लोग मर जाते थे तो उन्हें गाड़ते थे और उनके ऊपर बहुत बड़े बड़े पत्थर यूज़ करते थे, इसीलिए इन्हें महापाषाणिक संस्कृति कहा जाता है। और इसका एक रीज़न और भी है कि बृहद पाषाण को अंग्रेजी में मेघा मेगालिथ कहा जाता है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था। ये यूनानी भाषा के दो शब्दों, जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है मेगाज ये वाला शब्द और लिथोस ये सेकंड शब्द, इन दोनों से मिलकर बना है। मेगाज और लिथोस से मेगालिथ बना है और मेगाज का अर्थ होता है बृहद या बड़ा और लिथोस का अर्थ होता है पत्थर। तो अगर दोनों को कंबाइन किया जाए तो बड़ा पत्थर मतलब कि बृहद पाषाण या महापाषाण इसको कहा जाता है। तो जब भी इसकी अवधारणा लिखनी होगी तो आप ऐसे ही लिख सकते हैं कि लोग अपने मृतकों को दफनाने के लिए उसके ऊपर बड़े बड़े पत्थरों का यूज़ करते थे। या आप पिक्चर में भी देख सकते हैं इस टाइप के पत्थरों का यूज़ किया जाता था। और नवपाषाण युग के बाद ये संस्कृति दक्षिण भारत में मेनली आई थी, इसीलिए इसे महापाषाणिक संस्कृति कहा जाता है। और यूनानी भाषा के दो शब्दों से ये मिलकर बना हुआ है, मेगाज और लिथोस, इसीलिए इसे मेगालिथ या बृहत पाषाण या महापाषाण संस्कृति कहा जाता है। अब इस संस्कृति के कुछ स्थलों के बारे में आपको बता देती हूँ। दक्षिण भारत में मुख्यतः आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल के विभिन्न पुरास्थलों में, जैसे इसके अंदर भी बहुत ज़्यादा पार्ट्स दिए हुए हैं, जैसे ब्रह्मगिरी, मास्की, पुदुकोट्टे, चिंगलपुत्त, सानूर आदि से बृहत पाषाणिक समाधियों के अवशेष प्राप्त हुए हैं। इनका जो विस्तार है वो तमिलनाडु के तिरुनेलवेली जिले में स्थित आदि चनल्लूर के से लेकर उत्तर जो में महाराष्ट्र है वहाँ के नागपुर तक पूरा इसका विस्तार मिलता है।
महाराष्ट्र में पाए जाने वाले जो भी महापाषाणिक हैं वो अधिक बहुत ज़्यादा प्राचीन लगते हैं। इसी तरह कर्नाटक, आंध्र प्रदेश के ग्रेनाइट चट्टानों वाले प्रदेश में पाए जाने वाले जो बृहद पाषाण हैं वो लोह युगीन है। जब लोहे का प्रयोग होने लगा था उस सभ्यता को लोह युगीन कहते हैं। तो उस टाइम के महापाषाणिक संस्कृति कर्नाटक, आंध्र प्रदेश में पाई जाती है। यद्यपि इस संस्कृति के लोग प्राय प्रायद्वीप के ऊंचे क्षेत्रों में पाए जाते हैं, लेकिन आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु में भी इनका जवाब बहुत ज़्यादा देखा गया है। आवास तथा शवों को दफनाने के लिए वह अधिकांशतः पहाड़ियों की ढलानों पर आश्रित रहते थे, मतलब कि वो ढलानों पर ही ज़्यादातर रहते थे। महापाषाणिक संस्कृति हमें दक्षिण भारत के ऐतिहासिक युग में प्रवेश कराती है। दक्षिण भारत से बहुत ज़्यादा साक्ष्य नहीं मिले हुए हैं प्राचीन भारत में, लेकिन जो महापाषाणिक संस्कृति है वो मेनली दक्षिण भारत के लिए ही यूज़ की गई है। तो जब भी कोई क्वेश्चन आता है तो उसे मुख्यतः दक्षिण भारत के परिप्रेक्ष्य में लिखना है, बट उत्तर भारत के परिप्रेक्ष्य में भी पूछा जाएगा तो इसके बारे में भी स्थल जो भी हैं वो आपको बताऊंगी, समाधियों के प्रकार भी करेंगे और क्या क्या उसकी विशेषताएं थी वो भी देखेंगे। तो चलिए हम पहले इसके बाद इसका देख लेते हैं कि इसकी तिथि क्रम क्या है। लोगों ने, अलग अलग विद्वानों ने या फिर इतिहासकारों ने क्या क्या तिथि क्रम बनाए हैं इस महापाषाणिक संस्कृति के। तो जो ये जो संस्कृति है इसके कोई निश्चित तिथि क्रम नहीं है। अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग खुदाई में जो अलग अलग साक्ष्य मिले हैं उससे तिथि में मतभेद पाया गया है। आ, कोई एक निर्धारित ईस्वी नहीं बताई गई कि यहाँ से लेके यहाँ तक ही महापाषाणिक संस्कृति है। यहाँ पे मैंने जो पॉइंट्स दिए हुए हैं इसको आप आंसर राइटिंग में अपने यूज़ कर सकते हो। बाकी मैं इसे ओरल आपको अच्छे से समझा देती हूँ कि कैसी कैसी संस्कृति, कैसे कैसे विद्वानों ने किस हिसाब से इसका तिथि को क्रम को निर्धारित किया था। जैसे कि हीलर ने ब्रह्मगिरी के उत्खनन में तीन संस्कृतियों को उद्घाटित किया था, जिसमें दूसरी संस्कृति जो थी वो बृहद पाषाण काल की है। यहाँ संगोरा तथा डालमेन प्रकार की समाधियां मिलती हैं। ये समाधियों के प्रकार हैं जो कि नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग करेंगे। हीलर ने संस्कृति की तिथि ईस्वी पूर्व दो सौ से पचास ईस्वी के बीच निर्धारित किए जाने का सुझाव दिया है। तो ये इनका एक डिफरेंट ओपिनियन था समाधियों के मिलने के हिसाब से। ऐसे ही कोयम्बटूर जिले के सुलर नामक स्थल से समाधि एक समाधि मिली है। इसमें ईसा पूर्व तीसरी तथा दूसरी सदी की एक मुद्रा मिली है। इसी जिले के पांडुकुल्ली से रोमन शासक अगस्टस की एक रजत मुद्रा मिली है जो कि सत्ताईस से चौदह ईस्वी पूर्व में है। इससे सूचित होता है कि ईसा पूर्व तीसरी सदी से लेकर ईस्वी सन की पहली सदी तक इन स्मारकों का निर्माण किया गया है।
कुछ पुरास्थलों जैसे हल्लूर, पयमपल्ली आदि से उपलब्ध जो रे, रेडियो कार्बन तिथियां हैं, वहाँ बृहत पाषाणिक संस्कृति के प्रारंभ की तिथि ईस्वी पूर्व हजार से लेकर मतलब हजार से ही ली जाती है, हजार से पहली शताब्दी तक ली जाती है। ऐसे ही संकालिया तथा के आर श्रीनिवासन जो पुरातत्वविद थे, उनकी धारणा थी कि संगम साहित्य में भी समाधिकरण का जो विवरण मिलता है वो भी बृहत पाषाणिक जो संस्कृति में प्रचलित जो प्रथा थी उसी का उल्लेख करता है। तो संगम साहित्य की तिथि ईस्वी सन की प्रथम दो शताब्दियों में निर्धारित की जाती है। अतः इन सबसे हम लोग ये कह सकते हैं कि इस समय तक बृहत पाषाणिक समाधियों का निर्माण हो रहा था। इस प्रकार विविध स्रोतों के आधार पर अगर हम पूरा ओवरऑल देखें जो भी स्रोत दिए गए हैं, तो इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि इस संस्कृति का कालक्रम ईसा पूर्व एक हजार से लेकर पहली शताब्दी ईस्वी तक निर्धारित कर सकते हैं। और इसी तरह दक्षिण में यह संस्कृति दूसरी तीस से तीसरी सती ईस्वी तक प्रचलित थी। ऐसे ही बृहत पाषाण समाधियों के निर्माताओं की भी निश्चित जो पहचान है उसके विषय में भी मतभेद हैं, मतलब कि किसने इनका निर्माण किया था। दक्षिण भारत तथा भूमध्य सागर की बृहत पाषाणिक संस्कृतियों में बहुत घनिष्ठ समानताएं हैं, इसलिए ये विद्वान कहते हैं कि दक्षिण भारत में यह संस्कृति पश्चिम एशिया से आई थी। इस प्रथम संपर्क के बाद घनिष्ठ संबंध के रूप में धारण कर लिया जो काफ़ी समय तक चलता रहा। इसी तरह भूमध्य सागरीय क्षेत्र में इसकी प्रारंभिक तिथि ईस्वी पूर्व द्वितीय सहस्राब्दी मानी जाती है। इसके विपरीत और भी जो बहुत सारे विद्वान थे जैसे कि हेमंड आर्क, जुगरमैन आदि ने आदि चन्नूर से प्राप्त नरकंकालों के आधार पर दक्षिण की इस संस्कृति का निर्माता द्रविड़ जाति को माना है। हीलर ने कहा है कि ब्रह्मगिरी में महापाषाणिक संस्कृतियों के निर्माता बाहर से आए थे, ये द्रविड़ भाषा भाषी लोग थे। तो बहुत लोग जितने भी विद्वान थे उन सबका अलग अलग राय है, अलग अलग मत है, इसके आधार पर निष्कर्ष निकाले गए हैं इन संस्कृतियों के। जब हम इसकी विशेषताएं पढ़ेंगे तो उसमें हमें अच्छे से समझ में आएगा कि ये संस्कृति किस प्रकार की थी, कहाँ पे निर्माण किया गया था, कैसे इसका निर्माण किया गया था, कैसे पत्थर यूज़ होते, तो इसमें सब हम लोग करेंगे। तो आपको होप इसकी अवधारणा और इसकी तिथिक्रम के बारे में पता चल गया होगा। आज का लेक्चर कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you, thanks for watching.